वो इस चेक करिएगा एक बार चेक ठीक है देखो आज हमने क्या क्या कर लिए एक बड़ फटा-फट से देख लेते हैं हमने नंबर वन नंबर वन किया था हमने फाइनल अकाउंट है न फिर हमने स्टार्ट किया था इन्वेंट्री फिर हमने स्टार्ट किया डेप्रीशेशन फिर हमने स्टार्ट किया ब्रांच और हमारा एक major chapter है NPO और उसके बाद हमारा कुछ जिसे हम theory का part बोले वो है कुछ theory का part बोले वो है theory का part बोले कुछ वो है हमब complete पूरा दिखाओ भी परे कुछ theory के parts है अब हमने न कुछ-कुछ points छोड़ा हुआ था depreciation में एक revaluation account छोड़ा हुआ था और final में एक GST के साथ GST although concept कर लिया लेकिन GST के साथ questions को try नहीं किया तो आज हम revaluation को खतम कर लेंगे फिर किसी दिन ऐसे ही time निकालके GST revaluation कर लेंगे ठीक है न GST का revaluation कर लेंगे तो आज सबसे पहले हम देखेंगे revaluation क्या होता है देखाई ये register अभी देखता हूं बैठो पर लेंगे GST का ठीक है तो हमें पता होना चीए के हम किस stage पे हैं और law वाले बच्चों को थोड़ा से दिक्कत आ रहा था के sir law का syllabus वैसे तो regular class चल रहा है उसमें से एक part मैं कराऊंगा law का जो की है हमारा LLP वाला limited liability partnership firm उसमें से भी question पूछा जाएगा तो law का वो मैं करा दूँगा Sunday Monday जो भी schedule मिलेगा वो हम कर लेंगे चलिए sir अब सबसे पहले समझते है sir ये concept है क्या और क्यों आया कैसे आया पूरी जानकारी इसके बारे में पहले लेंगे फिर हम इस पर बढ़ने वाले है sir higher end purchase किस chapter में है higher purchase पहले हुआ करता था अब slayvers का part नहीं है हटा दिया गया है डेली युनिवर्सिटी से पहले जरूर हुआ करता था तो आज हम revaluation mode आपका model जो भी कहलो होता क्या है normally पहले AS न 6 हुआ करता था ध्यान से समझिएगा पहले AS 6 हुआ करता था तो AS 6 के अंदर पहले सिर्फ बोला जाता था आपको depreciation लगाना है और अगर आपने method को change कर दिया तो change को आपको starting से लेना है retrospective effect के साथ लेना है अगर आपने method change कर दिया तो retrospective effect से लेना है दूसरा number 2 आप कभी भी assets का revaluation नहीं कर सकते यानि अगर आपने assets को 5 लाग का खरीदा है न तो ये आपकी मजबूरी है कि हमेशा इस assets का cost 5 लाग बताना पड़ेगा और इसी के according depreciation चार्ज करना पड़ेगा जिसको हम historical cost भी कहते थे आपके exam में पूछा जाएगा what do you mean by the historical cost तो historical cost या फिर cost recognition भी है cost recognition या cost principle के नाम से है तो historical cost तो historical cost का क्या था limitation के भीया आज building 10 लाग का खरीदा है अबने तो कल भी आप बताओगे 10 balance sheet में हमेशा कितने का दिखेगा 10, 10, 10 जबकि law कहता है भीया तुम्हारा building 10 का है और balance sheet तो आपके business का फूरा picture show करता है तो आपका building का value तो 10 नहीं है अभी 20 लाग है तो आप इसमें 20 लाग रुपे दिखा ही है जो जर्रनली है क्योंकि आज जो investor इसमें invest करेगा पैसा वो तो देखेगा building अगर आप 10 लिखोगे तो वो तो सोचेगा कि भईया building यहां पे तो 10 का ही है लेकिन आप 20 का दिखाओगे building तो कहीं investor थोड़ा बहुत और good fail करेगा तो उसमें फिर amendment आया गया इस AS को delete करके AS 10 लेके आया गया और इसके अंदर assets को revaluation करने का भी provision रखा गया बोला गया कि अब आप assets के ऊपर depreciation जो है वो जैसे लगाते थे वही लगाएंगे लेकिन change method में जो पुराने impact लेते थे वो भी खतम कर दिया और assets को revaluation करेंगे अब revaluation में दो बाते हो सकती है या तो आप assets को ज़्यादा बढ़ा के दिखाओगे market value पे या फिर आप कम दिखाओगे तो अगर कम हो जायता है हमारा तो ऐसे situation में हम क्या करते है profit and loss से इसको compensate कर देते हैं लेकिन जब ज़्यादा हो जाता है तो माने लीजिए आपका जो P&L है ना और P&L से जो हमारा profit निकलता है ना ये profit हमारा किसका होता है सर business का profit होता है प्राफिट किसका होता है business का profit होता है ठीक है अब जो business का profit है लेकिन जो assets को आप बेच के खरीद के ये जो पैसा होता है वो capital reserve होता है और एक ऐसा होता है कि assets की valuation करके जो होता है वो re-valuation का profit होता है तो ये तीनों एक जगए नहीं रहते जितना assets बेच बेच के पैसा profit कमाओगे कहाँ चला जाता है capital rhythm में जितने आप समान को बेच बेच के profit कमाओगे जो daily ordinary transaction है वो चला जाता है P&L में अगर किसी assets को valuation करके profit कमाओगे तो वो कहाँ चला जाएगा हमारा re-valuation account के अंदर सर ये तीनों को न balance sheet के liability side ही दिखाये जाता है लेकिन अलग अलग दिखाये जाता है कभी इसको combine नहीं किया जाता P&L अलग दिखाये जाता है re-valuation reserve अलग दिखाये जाता है capital reserve अलग दिखाये जाता हम तीनों को merge नहीं कर सकते तो इसी लिए जब assets का re-valuation होने लगा तो इसके अंदर बोला गया के भाईया जब assets का re-valuation करोगे तो एक तो re-valuation पे impact आएगा तो उस re-valuation account को आपको बना के दिखाना होगा यहाँ पे machinery में क्या impact आएगा वो भी दिखाना होगा तो अब एक example देखिए example देखिए for example मेरा एक assets एक लाख रुपे का है और SLM depreciation लगा रहे है 10% के हिसाफ से इसका मतलब depreciation 10,000 लगा बचा कितने का 90,000 अब मेरा मन करता है फिर से एक साल का depreciation लगा देते हैं 10,000 का बचा कितने का 80,000 का अब मेरा मन करता है कि इस assets की valuation change कर दी जाए इस assets को कर दिया जाए कितना 90,000 कर दिया जाए इस assets को कितना कर दिया जाए 90 तो now depreciation जो charge होगा वो तो इसके उपर होना चालू हो जाएगा ठीक है ना यानि जो पहले आपका 10,000 depreciation लग रहा था ठीक है वो 10,000 तो ही है अब valuation की वजह से आपका 10,000 रुपए के assets में increment हो गया अब इस 10,000 के उपर आपको 1000 रुपए का extra depreciation charge करना पड़ेगा क्योंकि पहले 10,10,10 SLM के हिसाफ से चल रहते हैं कोई बात नहीं अब जैसे इसका revaluation हुआ revaluation के वजह से आपके assets का value कितना अप हो गया 10,000 और उस 10,000 पे 10% कितना होगे हमारा 1000 तो अब जो हमारा P&L के अंदर depreciation जाएगा ना वो तो 10 ही रहेगा लेकिन जो extra 1000 रुपए का depreciation है that is not so P&L ये चला जाएगा कहां पे revaluation account में तरह इस बात को समझेए यानि जो valuation अब होने की वजह से जो depreciation extra लग रहा है तो जितना depreciation हमारा normal है वो तो कहां जाएगा हमारा P&L में जो extra depreciation लग रहा है वो P&L में नहीं जाएगा उस depreciation को उठा के कहां ले जाएगे हम revaluation के अंदर लेके जाएगे पहला major changes यानि जो हम यहां पे लिखते थे ना machinery account में machinery account में लिखते थे by depreciation तो यह depreciation तो जाता है भई या P&L में उसके बाद जो extra लगेगा यहां पे revaluation के नाम से लिखेंगे अभी हम पूरा process एक question आपके सामने है दो है एक मैं कर दूँगा एक आप ट्राई कर लेंगे आपका concept हो जाएगा एक बच्चे का ये भी query आए था कि सर हमारे internal उनके internal college में भी यही question पूछा गया था तो एक तो ये impact आ जाता है दूसरा जब हमारा assets revaluation होगा तो या तो फाइदा होगा या तो नुकसान होगा तो अगर नुकसान हुआ तो अगर फाइदा हुआ तो आ जाएगा to revaluation मान लेते हैं कि आपका assets का पहले क्या था सर पहले CD था 80,000 रुपए तो ये BD भी कितना बना 80 बना था हमारा तो extra जो valuation में आपने 10,000 increase किया तो revaluation के नाम से अलग से दिखाओगे कि आपका assets का value क्या हो चुका है बढ़ चुका है तो दो ही major impact है एक जब revaluation से extra होगा तो अलग से show करना होगा और उसके उपर depreciation जो लगेगा उसको भी हमें क्या करना होगा सर अलग से उस depreciation में मर्ज करके अलग से show करना होगा मर्ज पूरा नहीं करना अलग से दिखाना होगा तो हमारे इस सवाल को एक बार देखते हैं और working note समझ में आ जाए तो account भी बहुत easily समझ में आ जाएगा इस question को देखते है working note समझ में आ जाएगा तो account भी easily समझ में आ जाएगा चलिए मैं एक पहले machinery account बना लेता हूँ एक machinery account जैसे कि बनाते थे ये तो बन नहीं है चलिए ये बन गया हमारा machinery account सर कौन-कौन से account demanding में है कौन-कौन से account कह रहा है examiner बनाने को देख लेते हैं कि कुश्चन में कहता है कि आपका रची लिमिटेड रचीत लिमिटेड बौट आम machinery पचास हजार का एक machinery खरीदा एक अप्रेल दो हजार सोला में खरीदा वन मोर मसीनरी खरीद लिया इसने फर्स्ट अक्टूबर दो हजार सोला सेम येर में ही और उसकी कीमत रची गई चालिस हजार दा रेट अफ डेप्रेशेशन 10% पर एनम और रेट अफ डेप्रेशेशन 10% पर एनम था SLM बेसिस से एक अप्रेल 2018 में यानि दो साल के बाद दा मेनेजमेंट डिसाइड मेनेजमेंट बोलता है कि भाईया हम ऐसा करने वाले हैं फिल देट देट डियर इस नीड तो रेवेल्यवेशन अफ दा मसीन उसने बोला कि दो साल बाद के हम मसीनरी को रेवेल्यूट करेंगे दा फर्स मसीन वाज रेवेल्यूट 20% हायर देन बुक वेल्यू यानि जो दो साल डेप्रिशेशन माइनस करने के बाद जो वेल्यू बचा होगा उसके उपर कितना अप कर देंगे हम 20% अप कर देंगे दा वेल्यू सेकिंड मसीनरी को हम लेस देन कर देंगे यानि सेकिंड मसीनरी की वेल्यू में हम कमी करेंगे तो पहले machinery को बढ़ाना है दूसरे साल में और second machine को घटाना है October 2019 ठीक थोड़े दिनों के बाद यानि April के बाद हमारा March एक पूरा साल गया उसके last year में जाके the first machinery become absolute absolute का मतलब खराब हो गया इसे sold ही करना पड़ेगा और हमने उसको sold कर दिया और incurring आपका 7000 रुपीस loss में in excess of depreciation arising on the revaluation should be charge revaluation reserve account कहता है जो भी excess depreciation लगेगा क्योंकि revaluation किया है तो ज़्यादा लगेगा तो जब ज़्यादा लगेगा जो आपने बढ़ाया है value को तो आपको अगलग से charge करना होगा revaluation में आगे कहता है as per as 10 as 10 के according as 10 के according आगे कहता है एक मिन्ट एक मिन्ट एक मिन्ट रुको पेरिंट्स का है चलिए तो question में क्या कह रहे है question में कहता है 10 so the machinery account और machinery account के साथ depreciation account भी बनाना है आज से पहले हमने सवाल में depreciation account नहीं बनाया इसके बाद revaluation reserve account भी बनाना है ये भी नहीं बनाया तो हमारे लिए नहीं चीज़े है एक depreciation account न्यू है और एक revaluation reserve न्यू है इसके बाद कहता है कि आपको 31 मार्स से 20 तक का का काम करना है ठीक है पहले हम working note देख लेते हैं ये दोनों machinery one एक चार दो हजार सोला एक चार दो हजार सोला को machinery खरीदा कितने रुपए का खरीदा सर पचास हजार कितने का खरीदा पचास हजार इसमें से माइनस क्या कर देंगे हम पहले depreciation depreciation का rate यहाँ पे सवाल में दे रखा है 10% SLM तो 10% SLM के हिसाब से लग गया 5000 हम दोनों pattern पे depreciation निकाल लेंगे बचा कितना 45000 डेट है हमारा 14207 अभी depreciation का decision नहीं लिया गया इसके बाद 31-3-2018 फिर से डेप लगेगा क्योंकि SLM है तो again लग जाएगा इस पे 5000 तो बचा हमारा कितना 40,000 अब management decide करता है कि revaluation कर दिया जाए और revaluation में क्या decision लिया गया है इसके value को क्या कर दिया जाए बढ़ा दिया जाए तो revaluation में बढ़ा दिया जाए तो plus आपका profit को हम क्या करेंगे अब कर देंगे sorry profit के हमने assets के value को क्या करेंगे अब कर देंगे तो मैंना एक साथ के साथ और अच्छे से समझ में आ जाए इसी assets पे बढ़ाने के बाद का भी मैं depreciation लेके चलूँगा तो हमारा assets का value है यह समझाने के लिए extra आपको exam में नहीं करना तो 50,000 depreciation 5000 5000 5000 के बाद आगया 45,000 45,000 के बाद फिर से 5000 और यह आगया हमारा 40,000 40,000 पे हमें value बढ़ाना है 40,000 पे value बढ़ा के दिखाना है 40,000 पे value बढ़ाना है plus 40,000 पे कितने बढ़ाना है 20% तो यहाँ नज़र आया है के हमारा 8,000 से value बढ़ गया that is आपका हो गया 48,000 कितना हो गया 48,000 चलिए अब आते हैं हम आगे अब दूसरी machine का भी देख लेते हैं machinery 2 का यहीं पे कर लेते हैं M2 का क्योंकि अब ना इसके बाद यहाँ पे situation चलेगा और यहाँ पे भी देखेंगे हम machinery 2 machinery 2 machinery 2 कितने का खरीदा सर machinery 2 जो खरीदा था जगह मुझे थोड़ा ज़्यादा चाहिए तो हम इसको लेके चलते हैं इधा machinery 2 machinery 2 machinery 2 machinery 2 का इधर देख लेते हैं same हमारा जो date पे खरीदा गया है date क्या है हमारा 1 October 1 October 1 October 1 10 2000 2016 कितने का खरीदा गया 40 का खरीदा गया अब क्यूंकि 6 मेने का डेप लगेगा तो minus डेप कर देंगे तो 2000 पहला डेप लगा दिया बचा कितना हमारा 38 अब इसके बाद पूरे साल का डेप लगेगा SLM है तो कितना लगने वाला है सर 4000 तो कितना बचा हमारा 34 अब डिसाइड़ इसकी वेल्यू को डाउन करो और मैनेजमेंट डिसाइड कर रहा है इसकी वेल्यू को क्या कर दो लेस कर दो तो हम यहीं पे करेंगे थोड़ा मैं स्मॉल साइज कर देता हूँ यानि सर यह कितने का था 40 का 2000 डेप लगा और बचा कितने का 38 मैं लंबे प्रॉसर से जरूर कर रहा हूँ लेकिन समझ में आ जाएगा आपको कि मैं करना क्या जा रहा हूँ 34,000 इसकी वेल्यू को अगर हम डाउन कर दें तो कितने से डाउन होगा 3400 अल्टीमेटली देखा जाए तो यह जो बच जाएगा कितना बचेगा 34 माइनस करने के बाद हमारा 30,600 वेल्यू ठीक है न यानि सर हमारे एसेट्स के रिवेल्यूएशन से एक इंपेक्ट जनरेट हुआ नेट इंपेक्ट की बात करे न तो बढ़ा हमारा 18,000, 8,000 और घटा हमारा कितने? 3400 अल्टीमेटली देखा जाए तो यहाँ पे हमारा 3600 रुपे 3600 चात्यस सो यह आएगा न? नहीं, 3600 नहीं आएगा 4600 अल्टीमेटली देखा जाए तो 4600 अल्टीमेटली देखा जाए चार्ज करना पड़ेगा एक्स्ट्रा यानि जब हम यह एसेट्स अकाउंट बनाएंगे तो इसके अंदर हमें एक रिवेल्यवेशन की एंट्री पुट करनी होगी और वो कितनी करनी होगी हमें 4600 रुपे तो पहले इस सार्टिंग से देख लेते हैं नॉर्मल डेप्रिशेशन सर यह डेप्रिशेशन कर रहो मसीनरी अकाउंट है यह क्या है हमारा मसीनरी अकाउंट है मसीनरी अकाउंट ठीक है यहाँ पर क्या आएगा टू मसीनरी अकाउंट टू बैंक टू बैंक डेट क्या था सर 1416 कितने का खरीदा? पचास हजार. कितने का खरीदा? पचास हजार. इसके बाद two bank. कितने का है सर? ये कितने का है? चालिस. यानि सर दस, इक अतिस, नई एक दस. एक दस को. एक दस सोला में. और ये चालिस का. तो यहाँ पे तो decision हुआ ही नहीं. decision कब हुआ 18 में तो 18 के हिसाब से लेना है जब decision हुआ चलिए फटा-फट पहले साल का depreciation लगा के balance cd निकालते हैं तो पहले साइड लगेगा by depreciation number one और by depreciation number two ये आ गया हमारा 31 बारा sorry 31 येर आप चेक कर लिजेगा 31 यानि 2017 ही हो गई है तो इस पे लग गया 5000 और इस पे लग गया 2000 क्योंकि पहले साल तो 6 महिने तक लगा है तो by balance by balance cd तो ये आ गया हमारा 50 और 40 90 और ये आ गया 90 और 90 में से 7 गए तो कितने बचे 83,000 83,000 बच गया एक चार 2017 टू बैलेंस टू बैलेंस बीडी टू बैलेंस मैंने इसको आगे तक अभी लेके जाना है जो बिका बगएर है वो बाद में देखते हैं अभी हम 2 बैलेंस बीडी कितने रुपे का आएगा हमारा 83 और सर इस समय भी revaluation नहीं लगा तो इस समय भी by depreciation normal चलेगा और by depreciation normal कितना आ जाएगा हमारा एक पे लगेगा 5000 और by depreciation दूसरे पे पूरे साल का लग जाएगा that is 4000 और अब यहां पे देखा जाए अब यहां पे देखा जाए तो यहां पे यह भी डेट आएगा 31 31 valuation अब निकालते हैं क्या बनता है valuation निकालते हैं क्या बनता है यह आ गया हमारा 83 और यहां भी आएगा 83 इसको थोड़ा सा अड़्जिस्ट करते हैं कि मिटा देते हैं 83 अब आएगा हमारा बाय बैलेंस बाय बैलेंस सीडी अब अगर हम माइनस कर दें 83 में से 9000 तो कितने बचे हमारे 83 में से 10 गएंगे तो 74 नाव यह आजाएगा हमारा एक चार दो हजार अठारा टू बैलेंस टू बैलेंस बीडी कितना 74 अब 74 के अंदर हम क्या करेंगे 74 के अंदर अब यहाँ पर रिवेल्यवेशन का इंपेक्ट आ जाएगा तो रिवेल्यवेशन कब करा एक अपरेल को तो यहाँ पर रिवेल्यवेशन का इंपेक्ट डालेंगे Revaluation, समझना जो चीज़ अलग हो रहा है तो कितने का impact आएगा हमारा 4600 अब जो depth लगेगा ना वो depth पता है कितना लगेगा By Depreciation मैं थोड़ा add करके दिखाऊंगा तो Depreciation सर, normally हमारा तो लगना थो 9000 है ना Normally 9 लगता कैसे 5-1 पे और 4-1 पे समझो आप, normally कितना लगता हमारा 5-1 पे और 4-1 पे लेकिन ये जो extra है इसका भी तो depth अब जोड़ना पड़ेगा हमारा revolution के तो कितना और जोड़ देंगे इसमें कितना और जोड़ देंगे, 460 तो revolution में कितना अब जो depth लगेगा, total कितना लगेगा आपका 9460 पहले ये देखिए, revolution से क्या impact आया, अभी बेचना खरीदना तो बाद में है, depreciation account बड़ा असान है और revolution भी बड़ा असान है अगर ये समझ में आ गया तो आपको सारी चीज़े समझ में आ जाएगी देखिए, पहले यहां तक देखिए किसी को दिक्कत 460 इस वाला जो हमारा assets अप हुआ है अब जो assets बढ़ा है, उसके उपर भी तो debt charge करोगे, अब देखो यहां पर समझते हैं, पहले हमारा assets, कितने assets हैं हमारे पास, एक तो इसके उपर debt लगेगा इसके उपर debt लगेगा सर कितना लगेगा, 5000 रुपए तो पुराना लगी रहा था इस पर, है न 5000 पुराना, प्लस extra वाले खा कितना 800 रुपए, यही होगा और यहां पर पहले से कितना लग रहा था depreciation 4000, और यहां पर नुकसान हुआ है, तो माइनस हो जाएगा कितना 3400 का नुकसान हुआ है तो 340 माइनस हो जाएगा तो अगर यहां का debt देखोगे न तो आपको नजर कितना हैगा सर यह आएगा, आपको 3660 और इस अबाले पर देखोगे न, तो कितना नजर आएगा अठावन सो अगर टोटल मैं ले लेता हूँ तो टोटल की केस में इन दोनों को जोड़ोगे तो क्या आएगा 9460 रुपए चेक करिए आप चेक करिए आप कैसे भी करके समझ लेजिए कोई दिक्कत नहीं है क्लियर है यानि मैं सिर्फ क्या कहना चाह रहा हूँ कि जो हमारा पुराना डेप्रीशेशन चल रहा था वो तो रहेगा ही रहेगा जो एक्स्ट्रा पार्ट इंप्रूव हुआ है उसका डेप निकालके इधर डाल देना है लेकिन ये क्लियर होना चाहिए कि 9000 तो पुराने वाला चल रहा है रीवेल्यूएशन की वज़े से कितना अप हुआ है 460 आप देखना चाहते हैं तो एक तो ये 800 अप हुआ है बढ़ाने की वज़े से और 340 डाउन हो गया घटाने की वज़े से तो दोनों का डिफ्रेंस जब लेंगे तो फिर से क्या मिलेगा आपको 407 हो गया ठीक है यानि जो अप कमिंग येर होगा अगर हम डेप्रिशेशन लगाएंगे तो कितना लगाएंगे इस वाले पे इस वाले पे लगेगा 5800 लेकिन अगर बीच में भिग गया तो सिर्फ उसके उपर कितना लगने वाला है 3600 पहले यहां तक देख लिजिए कोई दिक्कत कि यहां तक कोई दिक्कत है कोई दिक्कत नहीं चलो अब आजाते हैं अब आजाते हैं हम अगले साल की तरफ ठीक है अगले साल डेप्रिशेशन लगाए जाए यह जो एक्स्ट्रा वर्क है इसको मैं थोड़ा इधर से हटा देता हूं क्योंकि मुझे अगले साल का इसमें हिसाब किताब बनाना है इसको थोड़ा सा एक्स्ट्रा वर्क हो मैं इधर ले जा रहा हूं ठीक है अब यह क्या कहता है इस एससेट्स को सर बेच दिया गया कब बेच दिया गया ठीक 6 महने ही होगे न अक्टूबर सेप्टेंबर हाँ छे महने इस्तमाल करके बीच दिया तो चे महने का यहां डैप माइनस करेंगे तो दो तरीके का या तो इसी के ऊपर सर चे महने का निकाल दो एक तो सुरू से चलता आ रहा है तो मैं ध्यान दे न अगर मैं इसके ऊप और जो बढ़ा हुआ value है, उसके उपर भी तो 6 महने का debt लगाओगे, बढ़े हुए value के उपर भी 6 महने का debt लगाओगे, तो और debt लग जाएगा extra, बढ़ा हुआ value कितना था, 8000, तो 8000 पर 6 महने का बनेगा 400, क्योंकि यह SLM है, तो इसका value जो निकल के आएगा, वो क्या निकल दिया 7000 के नुकसान पर, तो 7000 के नुकसान पर मतलब 30100 का बेचा होगा आपने, तो 7000 का आपका आगया नुकसान, यही कहां नहीं है यहां पर, देख लेजिए, और दूसरे वाला जो part है, इसके उपर depreciation, एक पुराना old वाला जो चल रहा है, वो लगेगा कितना, 4000, और न आस्ट वाले साल में क्या करा जाए, इस साल को तो close कर दिया जाए, इस साल को तो close कर दिया जाए, तो कितना आएगा, 7 और 4 ग्यारा, तो 81,000, नहीं, 7, सरी, 4 और 4, 8, 78, 600 है ना, 78, 600, बाइसाइड में क्या आएगा, बाइसाइड में, बैलेंस, बैलेंस सीडी, 78, 600, बाइस साइड में balance CD 78 600 माइनस में 9460 तो आ गया 69 69 140 तो यहां पर आ जाएगा 2 balance BD 2 balance BD कितना आ जाएगा 69 140 अब 69 140 जब आ गया अब माइनस करेंगे इधर क्या depreciation सर जो assets विक गया उसका depreciation कितना है सर यह है कितने है 2900 लेखिन यह बात ध्यान रखिएगा कि 400 कौन से वाला है जो revenue ठीक है चलिए इसके बाद buy side में bank से ही बेच दें इसको कितने का बेचेंगे हम 30100 और buy side में P&L से loss हो गया कितने का लॉस साथ हजार और buy side में फिर से हम depreciation चार्ज करेंगे कितना चार्ज कर लेंगे 36 कि साथ देख लेजिए आब आप देख लेजिए आप बैलेंस चेक भी कर लीजिए गाँ सिक्स नाइन वन फोर जिरो बैलेंस बैलेंस सीडी इन सभी का डेटा लग अलग है यह एक दस है यह एक दस है और यह भी एक दस है और यह 31 थीन है ठीक है ना तो माइनस 39 माइनस 30100 माइनस साथ हजार माइनस 3640 चेक करिए 25 480 आ रहा है क्या रहा है क्या रहा है क्या रहा है क्या बत्तिस तीन सु का सेल ने अड़ तालिस था कितने का बेचा है यह बत्तिस तीन सो बीस अच्छा हाँ एक मिनट हमने जो एसेट्स एड हुए वह लिखना भूल गया एक मिनट रुख जाईए मैं बता देता हूं थोड़ा सा रह गया है यहां पर आप इधर मत देखिएगा ठीक है इस वाले को देखिए यह रिवेलुशन एड़ करके है ठीक है यहां पर डेप्रेसेशन कितना माइनस होना है सर सर डप्रेसेशन माइनस होना है टूटल 3900 ये तो एगरी कर रहे है ठीक है तो अब 48,000 48,000 माइनस 29,000 तो बचा कितना 45,100 ज्यादा आ गया है तो 47,000 माइनस 27,000 38,100 यहाँ पर depreciation यहाँ पर करें मैंने अठारा में बेचा है उननिस में बेचा है यह आगे हमारा ठारा एक मिनट रुके एक साल मिस हो गया नहीं यहाँ तो सही चल रहे एकदम अच्छा इसमें ना एक साल का depreciation जो लगेगा 5,800 हाँ यह माइनस करना भूल गया तो 48,000 माइनस 5,800 तो 42,200 अब 42,200 पर कितना माइनस कर दे और पच्छेस सो 42,200 माइनस पच्छेस सो तो 49,700 पच्छेस चार उननत्यस, ओके उननत्यस सो ठीक है तो 42,200 माइनस उननत्यस सो और यह आगे हमारा 49 300 अब बेचा कितना 7000 के नुकसान पर तो माइनस 7000 32300 तो यहाँ पर बस थोड़ा changes हो गया यह क्या जाएगा बाकि सब ठीक है 32 300 और 32 300 की वजह से यह answer भी change होगा कितना 69 140 माइनस 3900 माइनस 32 300 माइनस 7000 26 माइनस 3660 23 280 चेक कर यह 23 280 यह account हमारा पिरपेर हो गया एक depreciation बनाना एक revolution वो तो छोटा सा account है अभी फटा फट से कर लिए पहले यह calculation देखो मैंने थोड़ा detail किया है हो सकता है बच्चों को confusion हो जाए मैं यह दोनों साथ के साथ इसलिए लेके चला comparison आपको एक ही बनाना है यह ठीक है ना यह एक ही बनाना है आपको यहाँ पर क्या मैं समझाने की कोशिस कर रहा हूँ कि value up होने की बाद यह depreciation और यह without value up होने के बाद तो मैं इसको एक काम करता हूँ ना इस वाले पार्ट को काड़ देता हूँ यह किसी काम का ही नहीं confusion रखेगा ठीक है यहाँ पर बस मैंने यह करा कि हमारा जो पुराने का डैप और नए वाले का डैप आ गया करेक्ट और यहाँ पर उसको add करने के बाद है हला कि देखा जाए तो आपको बस यही calculation लेके चलना चाहिए यह वाले की जुरत नहीं है सिर्फ मैंने compare करने के लिए कराया और यहाँ पर भी सिर्फ यही calculation लेके चलना चाहिए इस वाले की जुरत नहीं है ठीक है अब चले अब कहां पर जाएंगे depreciation के बाद revolution reserve account अब revolution reserve account देखा जाएना है तो कहां कहां है सर एक तो revolution reserve यह वाला है तो बस transfer ही तो करना है एक revolution यहाँ पर है और एक यहाँ पर भी revolution है सर यहाँ पर revolution एक इसके अंदर जुड़ा हुआ है revolution का कितने रुपे 400 और सर एक इसके अंदर भी revolution का माइनस कर रखने हैं इतने रुपए तीन सो साट हो गया है सर अठावन सो वाली एंट्री नहीं आएगी है 58 58 वाली एंट्री अल्रेडी डन कर चुके हैं यह देखो अगर इन दोनों को आप एडलेस करोगे तो फिफ्टी एट हंडेड हम पहले ही दिखा चुके हैं यह ही 50 पहले दिखा चुके हैं कैसे 58 पहले दिखाया यह होग busy एट और short 54 जब इन दोनों कोो आप करोगे तो आपका यही आएगा two 對啊 नहीं है हां जब इन दोनों को 34 नहीं 36 60 को तो यहीं आएगा किलियर चलिए अब इसके अंदर एक और कुछ नहीं आप ट्राइ करिएगा नहीं तो वह भी मैं कर दूँगा अब हमें बनाना है सर डेप्रीशेशन अकाउंट पहले हम डेप्रीशेशन अकाउंट बना लेते हैं सिंपल सी बात है कि डेप्रीशेशन अकाउंट और फिर मैं एक बार पूरा रिकॉल कर दूँगा कि क्या कैसे करा है हमने अब कि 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 मसीनरी अकाउंट कि सबसे पहले आप अकाउंट पर आजाईए हमें इसी अकाउंट से तो डेप्रीशेशन उठाके वहां करना तो बाई में डेप्रीशेशन है यह ठीक है तो बाई का डेप्रीशेशन अगर जनल एंट्री मैं आप से करवा हूँ तो जनल एंट्री क्या बनेगा यहां पर डेप्रीशेशन टू machinery ठीक है अब depreciation में जाके क्या लिख देंगे हम बाइ machinery और मैं टोटल लिख रहा हूं यहां पे टोटल डैप लिख रहा हूं इन दोनों को जोड के पांच और दो साथ आप अलग-अलग भी लिख सकते हैं ठीक है और हमें कुछ यह यह कॉन सा है नॉर्मल तो बस यहां पर कहां जाएगा यह पीडल में जाएगा तो पीड़ अकाउंट लिखके 7000 खतम यह डेट आजाएगा एकत्तिस तीन और यह भी डेट आजाएगा इकत्तिस तीन अच्छा टू में आएगा हमारा एक मिनए depreciation में जाके टू machinery हाँ उल्टा हो गया depreciation में जाके टू machinery यहां लिखेंगे टू machinery और यहां लिखेंगे भाई P handle ठीक है, खतम अब दूसरे साल की कहानी स्टार्ट होगी दूसरे साल में भी हमारे क्या आएगा 31-3 को 2 machinery और दूसरे साल कितना आ रहा था 9000 और फिर यहां क्या आ जाएगा बाय पी एंडल ठीके कितना है 31-3 कितने दे रखें 31-3 फिर से दूसरा साल भी क्या हो गया सर खतम हो गया 9000 और 9000 सर अब तीसरे साल की कहानी अलग हो जाएग लोगा है, तीसरे साल में हमने टू मसीनरी मसीनरी पर depreciation लगा है 9000 लेकिन real stukation जो हमारे मैं total मसीनरी का dap लगा देता हूं चलो मैं dap लगा देता हूं तीसरे साल की कहानी में depreciation देख लेते हैं कितना है तीसरे साल की कहानी में depreciation है 9460 रुपए तो मैं यहां पर लिख रहा हूँ 9460 रुपए जिसमें से P&L के हिस्से में जाएगा सिर्फ 9000 और बाकी चला जाएगा रुवेलिवेशन inert, EV में कितना 460 यह भी 33 में मैंने क्या बताया था स्टार्टिंग में कि हर किसी का पी एंडल में नहीं जा सकता तो इसलिए यह वाला पार्ट तो रिवेलिवेशन में जाएगा ।ो इसलिए मैंने खहा भीजा इसको रिवेल्यवेशन में थीक है चलिए सर ये साल भी खतम हो गया लास साल रह जाएगा खतम हो जाएगा हमारा ये भी 9460 लास साल रह गया 9460 चलिए by side में two side में फिर से क्या लिखेंगे two क्या लिखेंगा बताओ two machinery और two machinery एक बाद ध्यान से total करना मैं अलग मार कर भी ले ले तो ध्यान से टूटल करना कितना डप आएगा एक ये डप और एक ये डप यानि 2900 और 3600 तारीक अलग-अलग है तो हम अलग-अलग लिखेंगे तो सबसे पहले कम आएगा सर ये सबसे पहले आएगा एक दस को कितना था हमारा 2900 लेकिन ये 2900 की कहानी है 2500 रुपए नॉर्मल वाले का जो की पी इंडल में चला जाएगा और किसका 400 रुपए हमारा एक्स्ट्रा जो की कहां चला जाएगा रिवेलिवेशन में अब 3110 को हम क्या करेंगे टू मसीनरी तू मसीनरी में देखा जाए तो क्या क्या आएगा तू मसीनरी में देखा जाए तो क्या आएगा सर यहां पे देखा जाए तो कहानी बिल्कुल अलग है नॉर्मल वाले का हमारा कितना था 4000 और इसमें से माइनस कर दिया हमने कितना सर 400 रुपए तो ये 400 ये माइनस होगा न 300 340 क्योंकि उसका एक्स्ट्रा तो हमारा 340 आएगा ठीक है 340 तो इस तरीके से कितना आया ये कितना आया बताओ 3660 अब देखा जाए तो buy side में profit and loss में तो हमारा depth डेप चला जाएगा तो profit and loss में मुद्दे की बात देखें तो एक तो ये जाएगा एक ये जाएगा यानि कितना चला जाएगा 6360 समझ में आया और हम reputation में कितना ये तो माइनस हो रहा है ये प्लस हो रहा है तो revaluation में कितना भेजेंगे इस साल हम तो दोनों का difference लोगे तो सिर्फ कितना रुपे 60 रुपे तो ये कितना हो गया 6560 और ये भी कितना हो गया 6560 सर ये जाएगा एक 10 को और ये चला जाएगा 31 को देखें बताईए समझ मैं बन गया ये भी simple depreciation अब बोला क्या बनाओ revolution तो यहीं से तो revolution बन सकता है यहाँ भी revolution है और यहाँ भी revolution और एक revolution पीछे था ठीक है तो revolution बनेगा एक हलाकि एक बच्चे के internal में पता नहीं उसने सही किया गलत किया क्योंकि हमने कर नहीं रखा था लेकिन regular college के internal में सवाल ये पूछे जा रहे है depreciation में से यही सवाल पूछे जा रहे है चलिए रिवेल्यूएशन अब चलिए पीछे अकाउंट से उठाएंगे हम ठीक है रिवेल्यूएशन यहाँ पे है तो entry क्या बनेगा machinery to revolution entry क्या बनेगा machinery account debit to revolution तो आपका अगर entry बनता है machinery to revolution तो revolution में जाके क्या लिख दोगे आप buy machinery तो revolution में आ गए और यहाँ लिखा हमने buy machinery कितने रुपे बन रहे थे हमारे 4600 पहले यह समझ में आया clear है अब यहाँ से revolution उठाएंगे यहाँ पे revolution by में है तो entry क्या बनेगा हमारा revaluation to depreciation ठीक है revaluation to depreciation तो revaluation account में जाके क्या लिखेंगे to depreciation लिखेंगे तो depreciation कितना लिखेंगे depreciation जो पाठ हमारा है 460 रुपे 4600 to balance cd बताओ माइनेस करके 440 by balance by balance bd 440 अब अगें दूसरे साल में फिर revolution 60 का आया तो क्या लिख दूँ to depreciation कितने का 60 का अब account आप match कर लिजे बराबर ये logically चल रहे है ऐसा नहीं के वहां का उठा के वहां रख दिया वहां का उठा के वहां रख दिया और 2 आ जाएगा हमारा balance cd तो आपको सबसे अगर इस पूरे सवाल को हम ध्यान से देखें और समझें तो मेजरली एक बार क्विकली मैं बता देता हूं सबसे पहले हमने क्या देखा था यहां सबसे पहले जब कभी भी एसेट्स का revaluation होगा तो revaluation के आप impact को जानोगे कि या तो आपका बढ़ सकता है या घट सकता है चाहे बढ़ जाए चाहे घट जाए उस revaluation के impact को हम ले जाएंगे अलग से revaluation reserve account में लेखिन कई बार ऐसा भी हो सकता है कि हमारा revaluation reserve negative पहुंच जाए तो negative नहीं जाने देते हैं हम P&L में ले जाते हैं यह चीज हमने final account में भी देखा था कि अगर हमारा assets down जा रहा है तो ले जाते थे P&L के debit side में लेकिन अगर assets up जा रहा होता था तो हम अलग से liability side में create कर देते थे revaluation reserve account ठीक है ना तो सेम ऐसे तो यस वाले सवाल में हमारा एक का तो कम हो रहा था एक का जादा हो रहा था तो ultimately net effect क्या हो रहा था हमारा जादा ही आ रहा था तो हम सुरू से normal depreciation चार्ज करेंगे सुरू से बिलकुल normal depreciation जिस साल revaluation लगेगा उस साल जैसे हम assets को खरीदते है ना तो खरीदने के बजाए उस revaluation का नाम से entry मार देंगे अब जो debt लगेगा revaluation portion पर अलग लगा कर चलना और पुराना अलग दोनों को जोड़ देना तो 460 revaluation portion का हो गया और इसका वाला का 9000 है क्योंकि SLM है ना तो SLM सबसे पहले हमारा depreciation लग गया जो assets भी का तो दो depreciation है एक normal वाला एक revaluation वाला अब assets को जब हम बेचने गये तो हमें ध्यान रखना है कि जो revaluation assets की value में increment है उसको add करके फिर minus debt करके फिर आपको profit and loss निकालना है जो कि मैंने यहां पर किया है हमारा assets का value यह बन रहा था normally पहले साल का debt change करके तो पहले मैंने debt minus करा उसके हिसाब से निकाला loss को और सवाल में कहता था कि loss है सवाल में कहता था loss पर बेचा है तो 49,300 रुपए का समान है और मैंने बोला इसको 7,000 का नुकसान पर बेच दिया तो बीच का difference क्या होगा हमारा sale आ जाएगा कि कितने का बेचा है इस sale को इधर दिखाया है इधर हमारा final answer निकल गया 23,280 तू भी continue अगले साल जो हमारा depreciation लगेगा बरकि पूछा नहीं गया अगर लगाना हुआ तो कैसे लगाएंगे हमारे पास एक ही machinery है जिसका value निकलके CD आ जाएगा और उसके उपर सिर्फ और सिर्फ depreciation कितना लगना चालू हो जाएगा 3660 रुपए क्योंकि एक ही machinery बचा और तो कुछ बचा नहीं तो अगले साल से सीखते आये हैं तो हर साल का डेप निकाला लेकिन जिस साल है तो डेप्रिशेशन तो टोटल इतना लगा लेकिन यह वाला हिस्सा पहुंच जाएगा पी एडल में और यह वाला हिस्सा पहुंच जाएगा कहां पे रीवेलिशन में सेम अगले साल डेप्रिशेशन तो हमारा यह यह लगा लेकिन इसमें से पी एडल में स्रिफ इतना हिस्सा जाएगा बाकि रीवेलिशन में इतना जाएगा रीवेलिशन अकाउंट क्या करा हमने पीछे मसेंडरी अकाउंट में से कुछ एंट्री को एक्स्ट्रेक्ट किया जो कि रीवेलिशन ता था और डेप्रिशेशन में से एक्स्ट्रेक्ट करा जो कि हमारा यहां आ गया तो यह पूरा का पूरा चेप्टर था सर साथ वाला ए ठीक है, clear यहां तर, तो यह हमारा depreciation अब पूरा जाके खतम हो गया, journal entry पूछे, तो account अगर आपको याद हो, तो journal entry आप करके आ सकते हो, एक सवाल और आपकी किताब में given है, जिसे मैं पढ़ देता हूँ, एक सवाल और given है, मैंने पहले ही इसको, और यह सारी किताब आपके book क मैंने कुछ इसके अंदर additional डाला नहीं है, कहता है कि जेड लिमिटेड ने परचेस किया, मसीनरी रुपीस पांच लाख, इंक्लूडिंग दा बॉइलर रुपीस 1,172,017 को, तो इस assets को आप क्या करोगे सर, इस assets को दो हिस्से में बाढ़ देंगे, जो हमारे यह पांच ला बॉइलर पार्ट को assist करेंगे, पांच हजार लेस कर देंगे, और net book value remaining the assets 20% higher कर देंगे, यानि इस वाले में तो 20% को add कर देंगे, और इसमें पांच हजार रुपे क्या करेंगे, लेस कर देंगे, तो ultimately कहानी वही आ गई, एक बढ़ गया और एक घट गया, हाला कि एक मसीन should be adjust again to the revaluation account, एक मसीनरी बनाना है, एक depreciation, एक revaluation, तो हमारे पास balance CDVD कुछ भी नहीं बचेगा, क्योंकि सब कुछ हमने क्या करा है, यहाँ पे बेच दिया है, एक ही मसीन था और एक कोई बेचा, तो यह आपके book का last question है, आप देख लीजे, चाहे बच्चा program का हो, चाहे आपको देखने को मिल जाएगा, depreciation chapter के illustration, आपके किताब में given है, यहाँ पर question number पर मत जाईए 31, आपको मिल जाएगा, प्रोग्राम में कौन सा है, 21, और इसमें आपका, तो हो जाएगा यह, clear है, Sir? Yes, बताईए, पर स्क्राइब करें, जो हमने किया था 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 था, यहाँ बच्च्चर वने में बच्च्च वेएगाँ अग्ड़ुषने कांट में, बॉक में, बुक में, बच्च में मसीनरी अकांट में क्या जाएवन है, आपके बच्च वेएगाँच वने अब बीच् एक मंद मैं देख लेता हूँ last में कह रहे हो collecting def nomination what you more your Menai Somewhere यह मैंने यहां पे प्लस कर दियाこれ के एक क्रड़ेंप ऑर एक अमाउंट यहां कर दिया तो यहां पर कितने क्वल सिक्व है हमारे इसको न इन्होंने अलग से दिखा रख है कितने दिखा रख है फोर жд कुछаки उसकी टेंशन मतलो वो चीज़ है मैंने ना जो आप यहाँ पर रिवेल्यूशन रिजर्व ले रखा है ना मैंने वो पता है कहाँ पर एड कर दिया इस मसीनरी में एड करके और प्रॉफिट एंड लॉस में अड़्जेस्ट कर दिया तो वो कैसे आया एक तो इसका 400 रुपे ठीक है और इसका माइनस कर देंगे जो भी माइनस बन रहा था तो बुक वालो ने इसको अलग से सेपरेटली दिखा दिया पहले आप यह देखिए यह वाला पार्ट समझ में आ गया तो बिल्कुल सही है इसमें कोई दिक्कत नहीं है बुक वालो ने क्या करा वहाँ पर अल लौस से इसने 3920 रुपे दिखाए और मैंने प्रॉफिट अन्ल लौस में कितना दिखाया है प्रॉफिट अन्ल लौस में मैंने बिखाया Soort बुक वालो ने बोला कि भईखिया5000 का नशान तो लेकिन पहले भी तो रिविलिएसटीं की वीजय से आपने कमाया था वुद्ध शीट करके अलग-अलग दिखा दिया आप एक साथ लिखके चल सकते हो ठीक है एक येश चीक है चलिए कल फिर से continue regular एक दिन की छुट्टी हो गई थी कल क्लास है कल वाली क्लास में हम departmental को कर लेंगे departmental या फिर lease जो भी होगा वो देख लेंगे हम complete करेंगे येस समीर बताईए हलो हां जी समीर बताईए सर वो 3660 कैसे आया है 3660 कौन से वाली की बात कर रहे है ये वाला येस सर 3660 ये ऐसे आया क्योंकि आपका जो depreciation था 4000 depreciation जो था reevaluation देखो ये 3660 बताते हैं 3660 यहां पर हमारा value कितना आप हुआ अच्छावन सो पांच हजार चाहजार और ये 3660 ठीक है या फिर आप ऐसा कर सकते हो नए पेज पर बताते हैं आपको नए पेज पर बताते हैं यहां बता देता हूं देखो एक हमारा एसेट था 40 का ठीक है अब इसका reevaluation कर दिया less यानि 4000 कम कर दिया तो 4000 कम करने के बाद मेरा एसेट का वेल्यू कम हो गया नॉर्मल हमारा depreciation कितना होता इस 4000 पे 10 यानि 40,000 पे 10 यानि 4000 रुपे और क्योंकि reevaluation से 4000 हमारा नुकसान हो गया तो अगर माइनस कर दू मेरा less होगा depreciation क्योंकि एसेट का value में कमी आ गई है तो 10% का less होगा that is आपका कितना less होगा 400 that is कितना less होगा नहीं नहीं यह value 4000 नहीं था यह value था हमारा एक मिनट रुकिया मैं वहीं से उठा लेते हैं एक मिनट दीज़े इधर देखे यानि एक old वाला depreciation है हमारा 4000 करेक्ट और अब new वाला depreciation क्या होगा सबसे पहले हमारे assets में कितना increment हुआ है increment तो हुआ नहीं assets में नुकसान हुआ है कितना नुकसान हुआ सर नुकसान हो गया हमारा नुकसान कितना हुआ assets में यह देखे assets हमारा 34,000 में से 10% का नुकसान हो गया तो यानि assets था पहले हमारा minus करके 34,000 management बोला 10% घटाओ तो मतलब कितने का घटा हो 3400 घटा दो एक तो यह हो गया नुकसान हमारा तो अब हमारा depreciation हाला कि हम 4000 चार्ज करते लेकिन नुकसान होने की वज़े से assets का value हमारा down हो गया तो यह depreciation तो minus ही नहीं कर पाएंगे तो depreciation जो नहीं लगा पाएंगे that is आपका कितना है 340 तो अब जो net depreciation लगाना है वह 3660 लगाना है ठीक है